इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप Psiphon Pro application use करते हैं जो एक वीपीएन प्रॉक्सी की एप्लीकेशन है और ये काम नहीं कर रही है सही से, कनेक्शन इश्यू आ रहे हैं या फिर एप्लीकेशन सही से चल नहीं रही है, ओपन नहीं हो रही है, तो इसे सही कैसे करें, वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से ज़रूर देखते रहिए। सबसे पहला तरीका, आप बेसिक ट्रबल शूटिंग ज़रूर ट्राई करें। फ़ोन के पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करें और रीस्टार्ट का ऑप्शन आएगा, फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट ज़रूर कर लें। रीस्टार्ट होने के बाद जैसे ही फ़ोन ऑन होता है, देखें आपकी Problem Solved हुई है या फिर नहीं। अगर इस तरीके से Problem Solved नहीं होती है, यहाँ पर दूसरा तरीका ट्राई करें। देखिए, जो भी एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करते हैं प्ले स्टोर से करते हैं और लेटेस्ट अपडेट आने की वजह से इसमें बग आ जाते हैं और एप्लीकेशन सही से काम नहीं करती है। अब आपको क्या करना है, कोई भी ब्राउज़र जैसे क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको लिखना है साइफन अप टू डाउन, जैसा मैं सर्च कर रहा हूँ सर्च कर लें। इसके बाद अप टू डाउन की वेबसाइट पे आपको साइफन मिल जाएगा, क्लिक कर लें। यहाँ पर आपको लेटेस्ट वर्जन और ओल्डर वर्जन नज़र आ जाएगा, तो आप ओल्डर वर्जन पे क्लिक करें। जैसा मैंने बताया लेटेस्ट वर्जन में बग आते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप नीचे आए तो आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, ठीक है, ओल्डर वर्जन के। तो किसी एक पर आप क्लिक करें और उसे इंस्टॉल कर लें, ठीक है, इंस्टॉल कर लें। जैसे ये वाला, इसे डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद आपको जो आपके फ़ोन में ऑलरेडी है उसे अनइंस्टॉल करना है, उसके बाद आपको इसे इंस्टॉल करना है, ठीक है। एंड अब आपकी Problem Solved हो जाएगी। अगर Problem Solved नहीं होती है तो यहाँ पर आपको लॉन्ग प्रेस करना है। अगर Problem Solved नहीं होती है तो यहाँ पर आखिरी तरीका आप ट्राई करें, एप्लीकेशन पे लॉन्ग प्रेस करें और ऐप इन्फो के ऑप्शन पर जाएं, यहाँ पर स्टोरेज के ऑप्शन पे जाएं, क्लियर कैच क्लियर डेटा कर दें एंड अब आपकी प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी। अगर प्रॉब्लम नहीं सॉल्व हो रही है तो हो सकता है ये डेवलपर की तरफ से प्रॉब्लम हो, तो आप थोड़ा वेट कर ले, वो खुद ही सही कर देंगे। और आपकी तरफ से अगर प्रॉब्लम होगी तो जो तरीके मैंने बताए उससे सही हो जाती है। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।